indian industry को हम स्केल ऑफ बिजनेस के बेसिस में तीन कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं, कॉटेज, स्मॉल स्केल और large scale industries में। Small scale industry, large scale industry कहने का मतलब यहाँ पर है कि जो बिजनेस परफॉर्म कर रहे हैं, जो प्रोडक्शन हो रहा है, फिर जो टेक्नोलॉजी हो रही है, वो किस तरीके का यूज़ हो रहा है। स्मॉल लेवल पे प्रोडक्शन हो रहा है, लार्ज लेवल पे प्रोडक्शन हो रहा है, घर के मेंबर ही काम कर ले रहे हैं उस बिजनेस में, या फिर आपको बाहर से एम्प्लॉय हायर करने पड़ रहे हैं, रिसोर्सेज आप आसपास के यूज़ कर रहे हो रॉ मटेरियल, या फिर आपको अपने किसी दूसरे स्टेट से या फिर किसी दूसरे कंट्री से मंगवाना पड़ रहा है। तो इस बेसिस पे जो है हम इंडस्ट्री को, indian industry को तीन कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। Based on the scale of business the Indian industry can be classified as cottage industry, small के scale industries and large scale industries. तो सबसे पहले हम देखते हैं cottage industry. देखिए cottage industry यानी कि कॉटेज यानी कि अपने घर पे, अपने आप जो है आसपास के गांव के एरिया में ही जो है आप अपना बिजनेस स्टार्ट कर लेते हो। तो a small business in which people work in their own houses often using their own equipment. तो cottage industry यानी कि इस टाइप के बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, इस टाइप के एंटरप्राइजेस जहां पर अपने घर में ही जो है वो प्रोडक्शन करते हैं, प्रोडक्ट बनाते हैं और खुद के ही इक्विपमेंट यूज़ करते हैं, उनके पास जो भी होता है उसी द्वारा, उसी का यूज़ करके जो है प्रोडक्शन करते हैं। और ये small and mostly family run enterprises होते हैं, यानी कि जो परिवार के लोग होते हैं वही लोग उसमें काम करते हैं, वही लोग उसको सेल करते हैं और पैसा कमाते हैं। The locally produced handicraft and textiles, ये जो है एग्जाम्पल है आप जो है cottage industry का। जो हैंडीक्राफ्ट होते हैं, टेक्सटाइल होते हैं, जो खुद ही घर पर बैठ के बना रहे होते हैं और फिर मार्केट में जाके बेचते हैं, वो cottage industry का एग्जाम्पल है। Member of the household act as labour and material for such a setup for production are mostly locally sourced, यानी कि जो मटेरियल यूज्ड होता है उसके प्रोडक्शन में वो हाउस होल्ड जो लोकली प्रोड्यूस होता है आसपास के गांव के एरिया में, वहीं से उसको जो है यूज़ किया जाता है। और जो लेबर होता है वो भी क्या है, वो अपने घर के मेंबर्स होते हैं। Profit generated from the operation are typically use to meet the household expenses. तो यहाँ पे जो cottage industry से जो प्रॉफिट जनरेट होता है वो नॉर्मली क्या है, वो अपने घर के खर्चे के लिए ही यूज़ कर लिया जाता है। तो एग्जाम्पल के तौर पे लेदर मैन्युफैक्चरिंग हो गया, सिल्क वेविंग हो गया, कॉटन वेविंग हो गया, स्मॉल स्केल फूड प्रोसेसिंग जैसे कि अचार बनाने का काम हो गया, या फिर आप जो है मेटल हैंडीक्राफ्ट जो है बना रहे हो, या फिर कारपेट मेकिंग कर रहे हो, तो ये सब क्या है, ये cottage industry के एग्जाम्पल होते हैं। जो लोग अपने घर में ही होता है ना कि अपने घर में ही दुकान खोल ली, अपने घर में ही जो है प्रोडक्ट बना रहे हैं और उसको फिर सेल कर रहे हैं, घर के लोग काम कर रहे हैं और जो पैसा आया उससे अपना घर का खर्चा चला रहे हैं। तो इस टाइप के जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन होते हैं उसको हम क्या कहते हैं, cottage industry कहते हैं। क्लियर। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे स्मॉल स्केल में, बहुत ही स्मॉल स्केल पे, यानी कि छोटा मोटा प्रोडक्शन हो रहा है, बेच दिया, आज का खर्चा निकल गया। तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है कि migration of skilled labour towards cities, यानी कि ये जो स्किल्ड लेबर होते हैं जो cottage industry के होते हैं, ये क्या है, अब शहर की तरफ भाग रहे हैं क्योंकि प्रॉफिट ज़्यादा होता नहीं है, इनको मार्केट इतना बड़ा मिलता नहीं है, अपॉर्चुनिटी कम होती है, तो ज़्यादा पैसा अर्न करने के चक्कर में जो स्किल्ड लेबर होते हैं, जो अलग अलग यूनिक चीज़ें बना सकते हैं, वो क्या है, सिटीज़ की तरफ जाते हैं और डिफरेंट कंपनीज में, बड़ी बड़ी कंपनीज में जाके जॉब करना पसंद करते हैं। कॉम्पिटिशन फ्रॉम बिग इंडस्ट्रीज, तो इन जो cottage industry है जो छोटे लेवल पर काम कर रही हैं, इनको बड़े बड़े इंडस्ट्रीज से कॉम्पिटिशन भी होता है।
Inefficient logistic and financial support, यानी कि ये लोग प्रोडक्ट तो बना लेते हैं लेकिन ये अपना प्रोडक्ट आसपास के एरिया में ही बेच पाते हैं, दूर तक नहीं बेच पाते हैं, दूसरे स्टेट या दूसरे अदर कंट्रीज़ में ज़्यादातर यहाँ पे अपना प्रोडक्ट नहीं बेच पाते हैं। क्यों? क्योंकि लॉजिस्टिक की फैसिलिटीज़ नहीं होती, ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटीज़ नहीं है और फाइनेंशियल सपोर्ट भी इनको उतना नहीं मिल पाता है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ लैक ऑफ डिजिटलाइजेशन, यहाँ पे यानी कि इनके जो प्रोडक्ट्स होते हैं ये कहीं ना कहीं डिजिटल प्लेटफॉर्म से दूर हो जाते हैं, इस वजह से भी क्या है ये कुछ प्रॉब्लम्स हैं Cottage Industry को। अब बात कर लें Small Scale Industry, तो Cottage Industry जो घर पे ही आ, अपना प्रोडक्ट बना रहे हैं, घर के लोग ही मिलकर प्रोडक्ट बना रहे हैं, जो प्रॉफिट आता है वो घर के खर्चे को चलाने के लिए यूज़ कर लिया जाता है। तो इस टाइप के बिजनेस जो होते हैं वो Cottage Industry के अंदर आ जाते हैं, यानी कि बहुत ही छोटे लेवल पर जो है अपना बिजनेस परफॉर्म कर रहे हैं। वहीं पर अब आता है इससे थोड़ा बड़े लेवल पे परफॉर्म करते हैं बिजनेस, यानी कि यहाँ पे क्या होता है कि आपने कोई शॉप ओपन कर ली, आपने 10-15 लेबर हायर कर लिया और फिर जो है आप प्रोडक्ट बनाकर जो है मार्केट में सेल कर रहे हो, आप पूरा एक डिस्ट्रिक्ट कवर कर लेते हो, हो सकता है कि पूरा स्टेट कवर कर ले रहे हो। तो इस टाइप के बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन को हम इसके Small Scale Industries में ले आते हैं। Those industries in which the process of manufacturing, production and servicing are done on small scale, छोटे स्केल पे कर रहे हो। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पे आप जो है कोई ना कोई टेक्नोलॉजी यूज़ करोगे, अदर एम्प्लॉयज़ को जो है यहाँ पे हायर करोगे, लेबर को हायर करोगे और फिर जो है आप प्रोडक्ट को यहाँ पे डेवलप करते हो, फिर अपने एरिया में सेल करते हो। तो investment on such industries is one time and these investment are mostly done on plant and machinery. तो यहाँ पर जो इन्वेस्टमेंट होता है वो नॉर्मली वन टाइम होता है और नॉर्मली जो है प्लांट और मशीनरी पे से जो है पैसे खर्च कर दिए जाते हैं। जैसे पेपर बैग की आपने बनाने की एक फैक्ट्री लगा ली, पेपर बैग बनाने वाली मशीन परचेज कर ली और चार पाँच लेबर हायर कर लिया, आप जो है वो काम कर रहे हो। तो ये क्या हो गया, ये Small Scale Industries हो गया, ठीक है। The total investment on such industries do not exceed one crore. तो इस टाइप के इंडस्ट्रीज में क्या होता है कि जो टोटल इन्वेस्टमेंट होता है वो एक करोड़ से ज़्यादा का नहीं होता है। The manufacturing of goods and rendering of services are done with the help of smaller machine and very limited man power. तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जो कॉटेज में था वहाँ पे घर के लोग ही मिलकर अपना काम कर लेते हैं, ठीक है। लेकिन जो Small Scale Industries होता है वहाँ पर आप छोटे मोटी मशीनों का भी यूज़ करते हो और साथ ही साथ यहाँ पर आप मैन पावर का भी यूज़ करते हो, लेकिन ज़्यादा मैन पावर नहीं, छोटे स्मॉल लेवल पर जो है कुछ मैन पावर की रिक्वायरमेंट यहाँ पे आपको पड़ती है। जैसे मशीन ले लिया तो मशीन को चलाने के लिए आपको जो है एम्प्लॉय चाहिए होगा। Being a labour intensive industry it is very helpful in creating employment opportunities for the population of the country. तो यहाँ पे क्या है कि अब Small Scale Industries में आपको जो है लेबर की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, एम्प्लॉय की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। तो यहाँ पर क्या होता है कि Small Scale Industries की वजह से कहीं ना कहीं आपको एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होता है आपकी इकोनॉमी में। अब बात कर लें करेक्टरिस्टिक्स की Small Scale Industries की, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि यहाँ पर जो ऑनरशिप होती है वो सिंगल ऑनरशिप होती है, यानी कि सोल प्रोप्राइटर या फिर पार्टनरशिप वाला ही चल पाएगा, यानी कि हमने अकेले अपना बिजनेस स्टार्ट कर लिया या फिर हम हम और हमारे दोस्त ने मिलकर जो है एक बिजनेस रन कर लिया, स्मॉल स्केल पे उस बिजनेस को आप रन कर रहे हो। तो इस यहाँ पे नॉर्मली क्या होता है, सिंगल ऑनरशिप होती है। The management of the small scale industries rest with the owner. The owner plays an active role in the day to day function of the business. तो जो ऑनर होता है वही जो है पूरा मैनेजमेंट को देखता है और daily to day to day जो भी फंक्शंस होते हैं बिजनेस के उस सभी को वो कंट्रोल करता है, मॉनिटर करता है। Small scale industries are very much labour intensive, यानी कि यहाँ पर जो भी काम होते हैं वो लेबर द्वारा करे जाते हैं और जो टेक्नोलॉजी का यूज़ होता है वो बहुत ही लिमिटेड होता है। Small scale industries are flexible and adaptable to changing business environment unlike the large industries. तो जो बड़े इंडस्ट्रीज होते हैं जहाँ पर कोई भी चेंज हो गया तो आसानी से वो चेंज को अडॉप्ट नहीं कर पाते हैं। स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज जो होते हैं वो आसानी से चेंज को अडॉप्ट कर लेते हैं। क्यों? क्योंकि छोटे लेवल पर काम कर रहे हैं, कोई चेंज हुआ, टेक्नोलॉजी आई, मशीन हटाया, दूसरी मशीन लेके चले आए। Small scale industries work in a restricted area which makes them able to meet local and regional requirement. तो जैसा कि हमने बताया कि जो Small Scale Industries होते हैं वो क्या है, रीजनल या फिर अपने स्टेट लेवल पर ही जो है काम कर रहे होते हैं, तो लोकल और रीजनल रिक्वायरमेंट्स को ही फुलफिल करते हैं। Small scale industries use resources that are local and readily available which helps the economy fully utilise the natural resources and bear minimum wastage. तो Small Scale Industries का ये भी फायदा है कि वो अपने लोकल एरिया के जो भी रिसोर्सेज होते हैं, नेचुरल रिसोर्सेज या होते हैं या फिर रॉ मटेरियल होते हैं, उनका यूज करते हैं, तो फुल्ली यूटिलाइजेशन होता है आपके अपने लोकल रिसोर्सेज का। तो cottage industries जो अपने आसपास के मार्केट में ही वो अपना प्रोडक्ट बनाते हैं, आसपास के मार्केट में जाके बेच आते हैं। Small Scale Industries जो अपने रीजन में यानी कि अपने डिस्ट्रिक्ट में, अपने स्टेट में हो सकता है प्रोडक्ट बनाकर वो सेल करते हैं। वहीं पे इससे बड़ी जो होती है वो क्या होती है, Large Scale Industries होती है। क्लियर। अब बात कर लें कि role of small scale industries in the Indian economy. तो इंपॉर्टेंट चार रोल हैं। पहला इन एम्प्लॉयमेंट, भाई यहाँ पे आपको लेबर की रिक्वायरमेंट पड़ेगी तो आप क्या करोगे, एम्प्लॉयमेंट जनरेट होता है। तो play a vital role in generating employment in an economy, क्योंकि Small Scale Industries में आप टेक्नोलॉजी लोगे, आपको एम्प्लॉय की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, यानी कि एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होगा। इन इकोनॉमी की बात करें तो small scale industries account for almost forty percent of the total goods and services in India, यानी कि जो इकोनॉमी में जीडीपी है उसका 40% जो है Small Scale Industries से आता है। तो यहाँ पे क्या हो गया कि इकोनॉमी में ही कंट्रीब्यूट करता है। Small scale industries help in promoting the make in India initiative which helps in increasing demand for local made product. भाई Small Scale Industries हैं इसलिए लोकली मेड प्रोडक्ट बन रहे हैं और इसकी वजह से क्या है कि जो मेक इन इंडिया का इनिशिएटिव है वो प्रमोट हो रहा है। इन एक्सपोर्ट की बात करें तो majority of export material are provided to the Indian economic Indian companies from the small scale industries. It is estimated that around 50% of all the material exported are produced from such industries. यानी कि इंडिया से जो बाहर कंट्रीज़ में भेजी जा रही हैं मटेरियल्स वो नॉर्मली जो Small Scale Industries हैं वहीं से भेजी जा रही हैं। 50% जो है जो मटेरियल एक्सपोर्ट होता है वो Small Scale Industries से हो रहा है। तो इकोनॉमी में इनका ये रोल है कि ये एक्सपोर्ट में हेल्प कर रही हैं, ये जो है मेक इन इंडिया इनिशिएटिव को प्रमोट करने में हेल्प कर रही है, ये जो है इकोनॉमी में हेल्प कर रही है, जीडीपी ग्रो कर जीडीपी ग्रो करती है, एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर रही है, इनकम जनरेट कर रही है। क्लियर? तो Small Scale Industries का ये जो है रोल हो गया, या फिर आप कह सकते हैं इंपॉर्टेंस हो गया। अब बात कर लें एग्जाम्पल की, तो Small Scale Industries की बहुत सारे एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, जैसे पेपर बैग इंडस्ट्री है, leather belt manufacturing industry, small toys manufacturing, bakeries, school stationeries, water bottle manufacturing, beauty parlour, pickle manufacturing, incense stick manufacturing, paper plate manufacturing. तो ये सब क्या है? ये सब Small Scale Industries है जहाँ पर एक दो मशीन यूज़ किया, लेबल लगाया और आपने प्रोडक्ट बनाया और अपने रीजन में आप सेल करना स्टार्ट कर देते हो। आप बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट देखोगे जो पूरे कंट्री में नहीं मिलती हैं, बल्कि आप, आप आपके आसपास के रीजन में ही वो प्रोडक्ट मिलता होगा, तो वो Small Scale Industries हो गया। देखिए आपका एक ऐसा प्रोडक्ट जो सिर्फ आपके आसपास के मार्केट में मिलता हो वो कॉटेज, जो ऐसा प्रोडक्ट जो आपके पूरे रीजन में, आपके डिस्ट्रिक्ट में हो सकता है कि आपके स्टेट में मिलता हो वो स्मॉल स्केल, और जो पूरे ऑल ओवर इंडिया में मिल रहा है या फिर ऑल ओवर अदर कंट्रीज़ में भी जाके आपको मिल रहा है तो वो क्या हो गया, वो Large Scale Industries हो जाता है। क्लियर? अब बात कर लें Large Scale Industries की, तो Large Scale Industries क्या हो गया, those industries that are having huge infrastructure and raw material. यहाँ पर क्या होता है कि इंफ्रास्ट्रक्चर इनका बहुत बड़ा होता है, लेबर की रिक्वायरमेंट इनको बहुत ज़्यादा होती है, रॉ मटेरियल की रिक्वायरमेंट इनको बहुत ज़्यादा होती है, और ये लार्ज स्केल पे, लार्ज लेवल पे जो है प्रोडक्शन होता है। यहाँ पर high man power requirement and large capital requirement, यहाँ पर पैसे की रिक्वायरमेंट भी ज़्यादा होती है, जो इन्वेस्टमेंट होता है इनिशियल वो भी दस करोड़ से ज़्यादा होता है, और मैन पावर की रिक्वायरमेंट भी क्या होती है, ज़्यादा होती है। यानी कि यहाँ पर दस या बारह एम्प्लॉय नहीं, यहाँ पर आपको पचास सौ, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ एम्प्लॉय काम करने को देखने को मिलेंगे। Those organisation having fixed asset of more than ten crore rupees are considered to be large scale industry, यानी कि ऐसे ऑर्गेनाइजेशन जहाँ पर दस करोड़ से ज़्यादा का फिक्स एसेट होता है उनके पास, उनको हम Large Scale Industries में रखते हैं। Use the latest machinery and technology, इनके पास लेटेस्ट टेक्नोलॉजी और मशीनरी होती है। Required skilled worker and therefore the development of large scale industries help in the development of skilled workforce in the country. इनको क्या है भाई, लेटेस्ट मशीनरी और लेटेस्ट टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहे हैं, अब उसको चलाने के लिए स्किल्ड वर्कर चाहिए, और इसके चक्कर में क्या होता है कि इनको स्किल्ड वर्कफोर्स जो है वो डेवलपमेंट करने में हेल्प मिलता है। आप देखते होंगे कि अप्रेंटिस की ट्रेनिंग दी जाती है, यानी कि आप जो है अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूशन में क्या होता है कि पढ़ाई के दौरान समर ट्रेनिंग के लिए भेजा जाता है, तो समर ट्रेनिंग आपको ऐसी इंडस्ट्रीज़ में भेजा जाता है जहाँ पे आपको इस तरीके की स्किल्स जो है आप वहाँ पर सीख सकें, स्किल सीख सकें, और बाद में जब आप जॉब करने जाएँ तो वहाँ पे आपको अच्छे से आसानी से जॉब मिल जाए। Require large amount of raw material which opens up employment opportunities in the related sector. तो यहाँ पे क्या है कि लार्ज इंडस्ट्रीज में आपको large amount of raw material भी चाहिए होता है, तो ऐसे लोग जो रॉ मटेरियल प्रोड्यूस कर रहे होते हैं उनको जो है यहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ मिल जाती हैं। Involve in large scale production it provide an opportunity to reduce the cost of goods and services as these are produced in bulk. देखिए जो प्रोडक्शन कम अमाउंट में हो रहा होगा, स्मॉल स्केल पे हो रहा होगा, तो उसकी कॉस्ट भी क्या होगी, ज़्यादा होगी, उसकी प्राइस भी क्या होगी, ज़्यादा होगी। और जब आप लार्ज स्केल पे प्रोडक्शन करते हो तो जो ओवरऑल पर यूनिट कॉस्ट होती है या फिर पर यूनिट प्राइस होती है वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है। इससे क्या होता है कि जो प्रोडक्ट की कॉस्ट है कम होगी तो सस्ते में आपको जो है प्रोडक्ट मिलेगा। Improve the quality of life of its employees by providing them With adequate remuneration and other benefit. तो ये आपने देखा होगा कि जो cottage industries है वहाँ पर क्या है कि वो अपना घर का खर्चा निकाल लेते हैं। जो small scale industry है वहाँ पर ज़्यादा सैलरी आपको नहीं मिलती है, लेकिन जो large scale industries होती हैं वहाँ पर सैलरी लाखों में करोड़ों में दी जाती है एम्प्लॉयज़ को। वहाँ पर जो है वैकेशन के लिए आपको पैकेजेस मिल जाते हैं, अदर बेनिफिट जो है आपको वहाँ पर मिल जाते हैं। तो एक स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ जो है large scale industries में बन जाती है। एग्जाम्पल के तौर की बात करें तो iron and steel industry, automobile industry, textile industry, telecommunication, information technology, petroleum and natural gas, silk industry, fertiliser industry, jute industry, paper, cement industry, ये सब क्या है, ये large scale industries हैं जहाँ पर, अ, लार्ज नंबर ऑफ, अ, जो है एम्प्लॉय की रिक्वायरमेंट होती है, रॉ मटेरियल की रिक्वायरमेंट होती है, टेक्नोलॉजी मशीनरी की रिक्वायरमेंट होती है, स्किल्ड लेबर की रिक्वायरमेंट होती है, और जो इन्वेस्टमेंट होता है वो भी 10 करोड़ से ज़्यादा का फिक्स्ड एसेट्स में इन्वेस्टमेंट यहाँ पर होता है। क्लियर। तो cottage industries हो, चाहे small scale industry हो, चाहे large scale industries हो, अगर आपको जो है यहाँ पर लिखने को आ गया कि इनके बेनिफिट्स क्या हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, तो सभी में आप जो है कैरेक्टरिस्टिक्स इनके, अ, लिख सकते हैं। और वहीं पे बेनिफिट्स की बात करें या फिर Indian economy में किस तरीके से हेल्प करते हैं, तो सभी के सभी क्या है, एक तरीके से देखा जाए तो एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर रहे हैं, जीडीपी जनरेट, जीडीपी में हेल्प करते हैं, इकोनॉमी ग्रो कर रहे हैं, एक्सपोर्ट में हेल्प करते हैं। क्लियर। तो ये आप जो है, अ, रोल इन Indian economy लिख सकते हैं। Wish you all the best, keep watching.